Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS। हम करने जा रहे हैं मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे general studies paper three agriculture sector से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइस आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो कि agriculture produce से रिलेटेड है। क्या चीज़ है कि जो agriculture produce है वो सिर्फ आ, हम बोलते हैं कि क्रॉप्स फेलियर हो गया, मतलब क्रॉप्स स्पॉइल हो गई है, ख़राब हो गई है तो उससे लॉस हो गया। लेकिन अगर क्रॉप्स अच्छी भी होती है तो वो एक ऐसी कंडीशन नहीं है कि क्रॉप्स अगर अच्छी हुई हैं तो फार्मर को बेनिफिट होगा ही होगा, क्योंकि कई बार ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉपर ट्रांसपोर्ट ना मिल पाना उन क्रॉप्स को सप्लाई करने के लिए या एक प्रॉपर मार्केट ना मिल पाना भी वो एक बहुत बड़ा हमें दिक्कत वाला काम देखने को मिलता है, एक कॉन्स्ट्रेंट देखने को मिलता है। तो उसी टॉपिक पे आज हम बात करने वाले हैं। और एग्रीकल्चर गाइस जैसे आप जानते हैं कि इन इस टॉपिक से या इसके इर्द गिर्द से टॉपिक से रिलेटेड UPSC क्वेश्चन पूछती ही पूछती है, बिकॉज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो गाइस आप आज आपको बहुत ही बेहतरीन पॉइंट्स मिलने वाले हैं। इन पॉइंट्स को अपने पास नोट करके ज़रूर रखिएगा, it will help you a lot in the near future. So guys session को शुरू करने से पहले जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा। उस लिंक को ज्वाइन करके आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और उसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपको जो भी आप, आपको हमारी सारी की सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आप लोगों के लिए अपलोड कर दी जाती है हमारे Telegram चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे कि Current Affairs की PDFs हैं या फिर ये जो हम मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करते हैं इसकी PDFs हैं। और उसी के साथ साथ जो भी वीडियो लेक्चर्स आप लोगों के लिए अपलोड किए जाते हैं आपको उनका भी डायरेक्ट लिंक वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। और गाइज़ अगर आप सीरियसली अपने एग्जामिन एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं आपको कहूँगी कि आपको Current Affairs के लिए बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको बिल्कुल कुछ भी अपना टाइम, मनी, एनर्जी कुछ भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। All you need to do is आपको सिर्फ रेगुलरली जो Jha Sir Academy पे आप लोगों के लिए daily current affairs अपलोड किए जाते हैं, Current Affairs की वीडियो लेक्चर्स, आपको उनको सिर्फ कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। That is more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का आपके एग्जाम में कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। और गाइज़ हमारा जीएस का भी pre plus mains batch run कर रहा है, आप उस बैच को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसमें बिल्कुल GS 1 2 3 4 के बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं उस बैच में। और अगर आप बैच की डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे या झा सर के द्वारा गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता गाइज़, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को।
और हमारा मेंस का भी आंसर राइटिंग बैच रन कर रहा है, आप इस बैच को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। इसमें आपको 500 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हैं, वो आपके आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं, आपको मिस्टेक्स बताते हैं और इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। और उसी के साथ साथ आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है with proper explanation. So guys, अगर आप सीरियसली Civil Services की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ के डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइज, अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, what are the main constraints in the transport and marketing of agricultural produce in India? Bharat में कृषि उपज के परिवहन और विपणन में मुख्य बाधाएँ क्या हैं? तो ये question guys GS 3 agriculture section से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा था। तो जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं गाइज, तो जैसे भी मैंने हमने बात की थोड़ा सा कि जो agriculture produce हमें देखने को मिलता है। अब पहली चीज़ हमें हमारी प्रॉब्लम क्या रहती है कि प्रॉपर मान लीजिए अगर क्रॉप ग्रो नहीं हो पाई है, ठीक है, क्रॉप फे, फेलियर हो गया, क्रॉप ख़राब हो गई है, फसल ख़राब हो गई है, तो फार्मर को बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है। किसान हमारा बहुत ज़्यादा वहाँ पे एक डिस्ट्रेस में चला जाता है, ठीक है, एक डेट ट्रैप में फंस जाता है। लेकिन हम कहते हैं कि अगर जैसे क्रॉप अच्छी हुई है, फसल इस बार अच्छी हुई है, इस बार तो किसान को कोई दिक्कत नहीं आएगी, अब ये सीज़न या ये साल किसान का अच्छा निकल जाएगा, बोलते हैं, उनकी ज़िंदगी, उनकी लाइफ, उनका लाइवलीहुड अच्छा निकल जाएगा। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ एक प्री कंडीशन होती है, वो सिर्फ वो एक लौती कंडीशन नहीं है कि क्रॉप अच्छी हो, प्रोड्यूस अच्छा ही हो। अगर वो प्रोड्यूस अच्छा है, लेकिन अगर मुझे उस प्रोड्यूस को मार्केट तक पहुंचाने के लिए मेरे पास ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी ही नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन ही नहीं है, तो क्या मैं पहुंचा पाऊँगी? नहीं पहुंचा पाऊँगी। या फिर मेरे पास एक प्रॉपर मार्केट अवेलेबल नहीं है, तब भी मैं नहीं पहुंचा सकती। तो ये एक मेन कंस्ट्रेंट्स मतलब बाधाओं का काम करते हैं, मुख्य बाधाएँ हमें देखने को मिलती हैं। तो हमें उनके बारे में आज अपने क्वेश्चन में मेंशन करना, उसको समझाना है कि ये इतने ज़्यादा मेन कंस्ट्रेंट्स क्यों हैं। तो जो अभी हमने एक छोटे से क्रक्स में अभी बात की, उसी को हमें इलाबोरेट करके अपने आंसर में प्रेजेंट करना है, राइट। तो चलिए गाइज अपने आंसर को स्टार्ट करते हैं।
The agriculture sector is one of the dominant sectors of the Indian economy. कि जो हमें एग्रीकल्चर सेक्टर, कृषि क्षेत्र जो हमें देखने को मिलता है वो भारत की अर्थव्यवस्था में, इंडियन इकोनॉमी में एक डोमिनेंट सेक्टर देखने को मिलता है, मतलब बहुत डोमिनेट करता है वो। It contributes about 14% of the total GDP of India and employs over 60% of the population. अब डोमिनेंट क्यों है? ये स्टार्टिंग से ही डोमिनेंट है। पहले ये डोमिनेंट इसलिए था क्योंकि ये सबसे ज़्यादा मैक्सिमम ये जीडीपी को कंट्रीब्यूट किया करता था। But as the time passed धीरे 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 क्या होता चला गया कि सर्विस सेक्टर ने थोड़ा सा टेक ओवर कर लिया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर थोड़ा सा उस पर ध्यान दिया गया बड़ा, मेनली सर्विस सेक्टर इंडिया में ग्रो किया। एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उसकी जो जीडीपी पे कंट्रीब्यूशन है वो धीरे धीरे कम होती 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 वो अराउंड फोर्टीन फिफ्टीन परसेंट के आसपास पहुँच गई। लेकिन जो वर्कफोर्स या जो एम्प्लॉयड एम्प्लॉयमेंट देखने को हमें मिलती है, ज़्यादा से ज़्यादा जो देखने को मिलता है वो सबसे ज़्यादा अभी भी एग्रीकल्चर में ही हमें रोज़गार देखने को मिलता है, ठीक है, जिसकी वजह से अब वो क्या है वहाँ पे डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी हमें उसकी वजह से देखने को मिलती है। तो इसीलिए वो डोमिनेंट है क्योंकि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन को वो इंक्लूड करता है। The problem of agriculture marketing and logistics are stopping to realise the potential of agriculture produce. वही चीज़ कि अब जो एग्रीकल्चर की मार्केट मार्केटिंग करना, उसको मार्केट तक पहुंचाना और उसकी उसको मार्केट करना और वो लॉजिस्टिक्स मतलब एक वो ट्रांसपोर्टेशन करना, वो जो agriculture produce का जो पोटेंशियल है वो पूरा करने में, वो पोटेंशियल तक आने में, रियलाइज़ करने में बचा रहा है, मतलब रोक रहा है। क्यों? क्योंकि उसका मार्केटिंग प्रॉपर तरीके से या उसको वो प्रॉपर टाइम पे मार्केट में नहीं पहुंच पा रहा है अच्छे तरीके से और उसकी उसको प्रॉपर मार्केट नहीं मिल पा रही है, राइट। तो अब हम मेन कंस्ट्रेंट्स की बात करेंगे कि मुख्य बाधाएं एक्चुअल में क्या हैं। First is in the majority of the states under the APMC Act, farmers are required to sell a number of commodities in a local mandi where inter- intermediaries often manipulate the price. Hence, APMC markets have become with high intermediation costs. अब क्या चीज़ हुई, एपीएमसी एक्ट क्या है? Agriculture produce marketing market commodities, ठीक है। ये जो एक्ट था इसके तहत अब ये जो ज़्यादातर स्टेट्स में जब लाया गया तो इस एक्ट के तहत क्या था कि फार्मर्स को ज़्यादा से ज़्यादा जो अपनी उनकी कमोडिटीज़ हैं या जो उनका प्रोड्यूस है वो जो किसान हैं उनको वो सबसे ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पे बेचना था, जो उनकी लोकल मंडी होती है, लोकल एरिया होता है, उनको वहाँ पे बेचना होता था वो। अब वहाँ पे उनको बेचना है तो उनको क्या प्रॉब्लम आ रही है, उनको मार्केट की प्रॉब्लम आती थी कि ज़्यादा उनको प्रॉपर मार्केट नहीं मिल पाती थी या ज़्यादा एरिया उनको नहीं मिल पाता था, ज़्यादा एक्सेस नहीं मिल पाता था, जिसकी वजह से वो अब वहाँ पे क्या फिर चीज़ होती थी कि जो इंटरमीडियरीज होते थे, जो जैसे हम बोलते थे ना मिडल मैन होते थे, वो प्राइस को मैनिपुलेट कर दिया करते थे। तो वो क्या किया करते थे मैनिपुलेट करने में कि भाई जो फार्मर है, अब मार्केट होती थी मान लो छोटी, क्योंकि वो लोकल मंडी में ही उनको सेल करना होता था। अब आपको अगर सेल ही एक ही एरिया में करना है, अब वहाँ पे ख़रीदने वाले लोग बहुत हैं, ठीक है, सेल करना है और बेचने वाले भी बहुत है, क्योंकि वहाँ पे जो किसान है, ऐसा तो है नहीं एक ही किसान है वही उगा रहा होगा। अब मार्केट तो कम है, मार्केट एक छोटी है क्योंकि आप एक लोकल एरिया में ही कर रहे हो और प्रोड्यूस आपका ज़्यादा है, तो वो क्या करते थे, वो मैनिपुलेट कर दिया करते थे प्राइजेस को कि भाई वो कम से कम प्राइसेस में, कम से कम दाम में वो ख़रीदने की कोशिश करते थे। अब वो जो कम से कम दाम ख़रीदा करते थे उससे क्या होता था, फार्मर को तो लॉस ही होता था क्योंकि उसको प्रॉपर मार्केट ही नहीं मिल पा रही, तो उसको वो सेल करने के लिए मजबूरी में क्या करना पड़ रहा है, कम पैसे में, कम प्राइस में उसको पे, बेचना पड़ रहा है अपना प्रोड्यूस, जिसकी वजह से वो फार्मर को प्रॉब्लम आती थी कि वो अपना पूरा का पूरा नहीं अर्न कर पाता था जितना वो अर्न कर सकता है। तो इसकी वजह से वो जो कॉस्ट थी वो उसकी एपीएमसी मार्केट्स की वजह से ये जो इंटरमीडिएशन कॉस्ट थी ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, राइट। फिर there is a wide gap between the cost of production and the MSPs announced for the year. MSP is not available to dairy products, vegetables, fruits, etcetera. अब एक वाइड गैप हमें देखने को मिला, मतलब बहुत ज़्यादा अंतर था कि जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एक्चुअल में आती थी और जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाता था उसमें बहुत ही ज़्यादा अंतर था। और मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो हम बात करते हैं वो अब सारी के सारी कमोडिटीज़ पे, सारी क्रॉप्स पे हमें थोड़ी ना मिलता है। तो ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स थे या वेजिटेबल्स, कुछ कुछ वेजिटेबल्स हैं या फ्रूट्स हैं, उन पे हमें नहीं, उन पे सरकार नहीं प्रोवाइड करती मिनिमम सपोर्ट प्राइस। अब वो नहीं प्रोवाइड करती तो उसमें फार्मर को अल्टीमेटली क्या होता था, लॉस हो जाया करता था, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे उनको वो मिनिमम प्राइस मिल ही नहीं रहा है। अब वो मिनिमम प्राइस नहीं मिल रहा तो वो फोर्सफुली उनको क्या करना पड़ रहा है, जो मार्केट उनके पास अवेलेबल है उनको उसी मार्केट में सेल करना पड़ रहा है कम प्राइस में। तो उससे क्या होता था, अल्टीमेटली फार्मर को लॉस हुआ करता था। Next, unable to get better prices due to lack of investment in necessary infrastructure such as warehouse, cold storage etcetera.
अब वो बेटर प्राइसेस क्यों भी नहीं मिल पाते थे उनको कि उनके पास वो मतलब उन्होंने प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टमेंट नहीं थी उनके पास, मतलब एक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था उनके पास प्रॉपर तरीके से, जैसे कि वेयर हाउस या कोल्ड स्टोरेज नहीं था जहाँ पे कि वो अपना जो प्रोड्यूस है, फार्मर का प्रोड्यूस है, वो उसको स्टोर करके रख सके। अब अगर मान लीजिए उनके पास कोल्ड स्टोरेज होगा, फॉर एग्जाम्पल हम टोमेटो की बात करते हैं, ठीक है। अब टोमेटो को अगर हम मान लीजिए हम एक टेबल पे रख देंगे तो वो एक, दो, तीन, चार, पाँच दिन में तो सड़ेगा, सड़ जाएगा। लेकिन अगर हम उसको रेफ्रिजरेट करते हैं, अगर हम उसको अपने फ्रिज में रख देते हैं तो वो कई दिन चल जाता है। थोड़ा सा तो टाइम मिल ही जाता है, बहुत ज़्यादा दिन तो तभी भी नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी कंपैरेटिवली ज़्यादा चलता है, बजाय कि जब हम उसको नॉर्मल टेबल पे रख देंगे और अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो फ्रिज में ज़्यादा दिन चलेगा, राइट। तो अब क्या होता है, अब फार्मर के पास तो लेकिन कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी होती नहीं है कि वो अपना प्रोड्यूस वहाँ पे रख पाए। अब जब वो फैसिलिटी नहीं होती है तो उसको मजबूरन, क्योंकि उसके टमाटर सड़ रहे होते हैं कि भाई सड़ जाएँगे, उसको ये डर होता है सड़ जाएँगे तो वो उस क्या हो जाएगा, वेस्टेज हो जाएगा। तो अभी सड़ने से बेटर जहाँ पे उसको बिल्कुल ही कुछ नहीं मिलेगा, तो इससे बेटर अब वो क्या सोचता है कि भाई कुछ ना कमाने से तो बेटर अगर मैं इसको दस रुपये में भी बेच दूँ, मान लो अगर मैं एक किलो टमाटर अगर मैं दस रुपये में भी बेच दूँ तो क्या होगा, मेरे पास दस रुपये तो आएँगे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब या तो अब सड़ जाएँगे तो उसके पास तो एक भी पैसा नहीं आएगा, लेकिन अगर वो अभी बेच देगा तो कम से कम दस रुपये तो आएँगे। तो इसमें क्या कर देता है वो जल्दी से उसको बेच देते हैं, ठीक है। अब वो बेचने की वजह से उसको क्या होता है, एक अच्छा प्राइस उसको नहीं मिल पाता, उसको मजबूरी में, क्योंकि उसके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है स्टोर करने के लिए, उनको बेचना पड़ता है, right. Almost forty percent produce of all fruits and vegetable production lost annually in India due to fewer cold storages, warehouses, etcetera. क्योंकि क्या होता है अब, क्योंकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी प्रॉपर तरीके से नहीं है या वेयर हाउसिंग फैसिलिटी नहीं है, जिसकी वजह से लगभग चालीस प्रतिशत जो प्रोड्यूस हमें देखने को मिलता है वेजिटेबल का या फ्रूट्स का, वो एनुअली मतलब साल दर पे अगर हम देखें एक साल में तो कम से कम लगभग चालीस प्रतिशत ऐसा प्रोड्यूस है जो कि वेस्ट होता है, उसका उस मतलब उससे हम उसका हमें वेस्टेज देखने को मिलता है क्योंकि प्रॉपर फैसिलिटीज़ अवेलेबल ही नहीं है। Then the imposition of the curbs on stocking of farm produce and regulation of the commodity, uh, prices of commodities etcetera under the Essential Commodities Act lead to less investment in the farm sector.
अब जो हमें एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट 1955 देखने को मिलता है, उस एक्ट में क्या मेंशन है कि क्या चीज़ें देखने को मिल रही थी कि भाई जो इन्वेस्टमेंट होता था, मतलब जिससे जो स्टोर करके रखते थे, जैसे हम वेयर हाउसेस की बात कर रहे हैं या कोल्ड स्टोरेजेस की बात कर रहे हैं, तो वो वहाँ पे स्टोर कर लिए, कर लेते थे, तो वो आर्टिफिशियल स्कारसिटी दिखाते थे, मतलब कि वो ये दिखाते थे कि भाई ना हमारे पास प्रोड्यूस है ही नहीं, तो अब लोगों को क्या होती थी, डिमांड होती थी लेकिन वो सप्लाई कम कर दिया करते थे। अब क्या इकोनॉमी इकोनॉमी का क्या फैक्टर है, डिमांड ज़्यादा होगी और सप्लाई कम होगी तो क्या होगा, क्या होगा, प्राइसेस बढ़ जाएंगे। तो वो प्राइसेस आर्टिफिशियली इन्फ्लेट करने के लिए, बढ़ाने के लिए वो ये काम किया करते थे, जिसकी वजह से एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट 1955 में क्या डाला गया कि भाई एक उसमें ना लिमिट लगा दी गई कि इससे ज़्यादा आप स्टॉक में नहीं रखेंगे, आप स्टोर करके नहीं रखेंगे। तो उससे भी क्या हुआ, इन्वेस्टमेंट्स कम हुई, ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट नहीं की गई, क्योंकि उनको क्या है कि एक लिमिट तक इतना ही रख सकते हैं, तो इसलिए उन्होंने सोचा कि क्यों पैसे लगाएं इतने इन्वेस्टमेंट करने पे, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने पे, ठीक है। लैक ऑफ ईजी मूवमेंट और agri produce due to delay in shipments. अब ईजी मूवमेंट वही ट्रांसपोर्टेशन है कि प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी नहीं हो पाती, क्योंकि जो शिप, शिपमेंट है उसमें देरी हो जाती है, तो इसीलिए प्रॉपर तरीके से मतलब जो agri produce है, agriculture produce है, वो प्रॉपर तरीके से मार्केट तक नहीं पहुंच पाता या टाइमली नहीं पहुंच पाता। Barriers exist in the free flow of agriculture produce owing various states between various states owing to the prevalence of various APMC legislation enacted by the state governments. अब जो हमने देखी APMC एक्ट जो था, agriculture produce market commodities act जो था, उसके तहत क्या चीज़ थी कि जो फार्मर है उसको अपना जो प्रोड्यूस है वो लोकल मंडी में ही सेल करना है। तो क्या वो अब लोकल मंडी में सेल करना है, मतलब वो जो से स्टेट टू स्टेट दूसरे स्टेट्स में जाके अपना मार्केट, अपना एग्रीकल्चर का जो प्रोड्यूस है, अपनी, अपना गुड नहीं, अपने कमोडिटीज़ को नहीं सेल कर सकते, तो उनको लिमिटेड मार्केट मिल रही है, तो मार्केट उनको प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पा रही थी उसकी वजह से, जिससे कि एक वो बाधा बन रहा था। तो ये क्या थी, ये दिक्कतें थी या कॉन्स्ट्रेंट्स थे जो हमें देखने को मिलते हैं agriculture produce में के मामले में india में। अब हम उसके लिए मेजर सजेस्ट करेंगे कि क्या उपाय हम सुझा सकते हैं या क्या उपाय लाए जा सकते हैं। First is National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India Limited, NAFED, is the nodal agency to implement price stabilizing measure, stabilization measures under Operation Greens. अब ये जो एजेंसी है नेफेड जो एजेंसी है, ये एक नोडल एजेंसी किस चीज़ की है, कि जो प्राइजेस हैं, जैसे अब हमें प्राइजेस की दिक्कत देखने को मिल रही थी कि भाई फार्मर को है जो किसान को प्रॉपर प्राइस नहीं मिल पा रहा था, ठीक है, ड्यू टू द रीजंस कि उसको मार्केट नहीं मिल पा रहा है या फिर उसके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है स्टोर करने के लिए, या ट्रांसपोर्टेट ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी प्रॉपर नहीं है कि वो ज़्यादा मार्केट तक अपने कनेक्टिविटी रख सके, ठीक है, या फिर कुछ लेजिस्लेशंस, कुछ एक्ट ऐसे जिसके तहत वो ज़्यादा मार्केटिंग मार्केट को कैप्चर नहीं कर पा रहा है। तो उसमें उन्होंने क्या किया कि उससे प्राइस उसको कम मिल रहा था, तो ये जो नफेड एजेंसी है ये क्या करती है, ये प्राइस स्टेबलाइजेशन मेजर्स को इम्प्लीमेंट करती है, तो उसको प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट किया जाए और प्रॉपर तरीके से ध्यान दिया जाए इन मेजर्स पे, ऑपरेशन ग्रीन्स पे। Next is Kisan rails are multi commodity trains consisting of refrigerated coaches to swiftly transfer perishable agriculture produce products from supply centers to demand centers. अब क्या किया केंद्र सरकार ने, किसान रेल्स चलाई। किसान रेल्स कैसी थी कि भाई उसमें ना रेफ्रिजरेटेड कोचेस थे, मतलब कि ठंडक थी, जैसे कोल्ड स्टोरेजेस होते हैं ना, तो वहाँ पे वो इस तरीके से बनाए गए थे, डिज़ाइन किए गए कि वहाँ पे प्रोड्यूस जो है वो ख़राब नहीं होगा और जल्दी से जल्दी, क्योंकि अब ट्रेन है, ट्रेन के माध्यम से क्या होगी, कनेक्टिविटी फास्ट हो जाती है, मतलब कि जल्दी से जल्दी ट्रांसपोर्टेशन फास्ट हो जाएगी, तो वो ट्रांसपोर्टेशन का, का जो पॉइंट है वो सॉल्व हो जाएगा, उसका कॉन्स्ट्रेंट। और जो सप्लाई से डिमांड तक, मतलब कि किसान से जो मार्केट है, मार्केट तक वो प्रोड्यूस अच्छे जल्दी से जल्दी और बिना ख़राब हुए पहुँच जाएगा। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान। अब ये जो अभियान लाया गया था ये किस लिए लाया गया था कि जो फार्म प्रोड्यूस है उसके लिए प्रॉपर तरीके से प्राइस, मतलब प्रॉपर दाम फार्मर को मिल सके, किसान को एक सही दाम मिल सके उसका। फिर ई नाम लेके आया गया, ई नाम पोर्टल। ये क्या है, ये एक pan India electronic trading portal है, linking existing APMC mandis to create unified national market for agricultural commodities. अब क्या चीज़ थी, एपीएमसी एक्ट किस लिए था, जो सर, राज्य सरकार लेकर आई थी और वो अपनी लोकल मंडी में ही एक किसान बेच सकता था। लेकिन अब क्या किया गया, एक ई नाम लेके आया गया, एक पोर्टल है, इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल, जिससे कि जितनी भी एपीएमसी एपीएमसी मंडीज हैं वो कनेक्ट हो जाएँगी और वो कनेक्ट होने से क्या होगी, मार्केट बढ़ जाएगी फार्मर्स के लिए और उनको एक बेहतर दाम मिल पाएगा। Next, recent initiatives like contract farming and rationalising ECA। अब कुछ और भी इनिशिएटिव्स लाए गए हैं उसके लिए जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लाया गया है और उसके तहत क्या होगा कि फार्मर्स जो कॉरपोरेट्स हैं उनके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो उनको वो मनी की प्रॉब्लम भी नहीं होगी और उनका प्रोड्यूस भी एक अच्छे प्राइस पे, एक सेट प्राइस पे बिक जाएगा। तो उसके लिए ये लाए गए इनिशिएटिव्स, राइट। तो फार्मर को हेल्प करने के लिए और उनकी ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो ये हमने बात की कि क्या-क्या मेजर्स, क्या-क्या उपाय, अ, भारत सरकार द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा लाए गए। Now on the concluding note we can say कि India is one of the largest markets for agricultural produce and markets need to function as a unified platform to make all consumers access to all the farmers in the country. क्या है, इंडिया एक बहुत ही बड़ी, मतलब, अ, जो सबसे बड़ी मार्केट्स हैं उनमें से एक है agriculture produce के मामले में। तो जो मार्केट है उसको इस तरीके से फंक्शन करना है कि हर एक, अ, कंज्यूमर सारे के सारे फार्मर्स से कनेक्ट हो पाए, एक्सेस ले पाए हर एक फार्मर से, ठीक है, ताकि वो मार्केट भी फार्मर के लिए भी इंक्रीज हो जाए और कस्टमर्स के लिए भी एक ज़्यादा, अ, ब्रॉड इंक्रीज हो जाए परचेज करने के लिए। The recent measures are taken by the government in this light will be helpful to create an efficient nationwide market and will also ensure a rise in income of farmers, in turn contributing to achieving the target to double, uh, farmers income by 2022. तो अभी जो रिसेंट, रिसेंट मेजर्स लाए गए बहुत अच्छे लाए गए हैं सरकार द्वारा कि भाई ताकि ने-, एक नेशन वाइड मार्केट बनाने के लिए, कनेक्टिविटी इंक्रीज करने के लिए, और इससे क्या होगा, जो एक एम रखा है, गोल सेट किया गया है, एक उद्देश्य कि भाई हमें मतलब एक लक्ष्य निर्धारित किया हुआ है कि 2022 तक क्या करना है, 2022 तक फार्मर्स की, किसान की इनकम वो है डबल करनी है, तो उसको रियलाइज़ करने के लिए, उसको पूरा करने के लिए भी ये मदद करेंगे ये इनिशिएटिव्स जो भारत सरकार द्वारा लाए गए हैं। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, फार्मर्स का को मार्केट भी अच्छी मिलेगी, ट्रांसपोर्टेशन <clears throat> और जो भी उसके कॉन्स्ट्रेंट्स हैं वो सॉल्व हो जाएँगे और उनकी इनकम भी इंक्रीज हो जाएगी automatically, right. So this was all for this question guys. I hope you all have, uh, like this analysis. अपना फीडबैक गाइस हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much, have a great day ahead. जय हिंद।